दोस्तों इंडिया वोमेंस और इंग्लेंड वोमेंस के बीच में दूसरा T20 में जो की 9 दिसंबर को खेला जाएगा वांड के रेस्टेडियम में ये मैच होने वाला है और पिछला मैच भी यहीं पर हुआ था सबसे पहले मौसम की बात करें तो मौसम लगबग ठीक ठाक रहन लो उसमें 445 बिचेट इस्पिनर्स ने और साचर्विकेट फास्वर्डन ले जिसमें की 42% बिकेट स्पिनर्स को और 58% बिकेट फास्ट लोलो टो लेकिन अगर देखा जाया आए शुपी एकलिस्टन ने पिछले मैच में सैंड इनिंग में भी बिकेट निकाला था जबकि इस ग्राउंड पर सेकेंड इनिंग में जल्दी बिकेट गिरते नहीं है पर पिछले मैच में जरूर गिरे थे ओवराल हाई स्कोरिंग मैच यह भी होगा दोसों के करीब इसमें भी रंस बनते हुए आपको फॉस्ट इनिंग में नजर आएंगे वह इंडिया बैटिंग करें या पिर इंग्लेंड करें उसके लाबाद पिछला जो तीन टी ट्वेंटी मैच यहां पर खेला गया जिसमें की इंग्लेंड वोमेंस ने पहले मैच में एक सो सतावी बनाए भारते टीम एक सो साथ के करीब पहुच चुकी थी उसके लाबाद जो और मैच हुए आई पिल क ऑक चेस किया गया एक सो बासट को अब तक यहां पर इफेंड किया गया अब बात कर लेते हैं पिछले पांच मैच में दोनों टीम को अधे पेमेंट कर लुट पिछला भांश हिआ ये जीत गई थी अर्थिस रन से उससे पहले वर्ड कप में जब दोनों टीम आपस में फिरी इंगलेंड ने 11 रन से मैच जीता और एक और स्रीज खिला गया था 2022 में सेप्टमबर के महीने में उसका आखरी मैच भी इंगलेंड ने 7 विकेट से जीता ये तीनों पिछले मैच इंगलें इंगलेंड की बात करों तो इसने फिलहल के लिए 126 रन बनाए थे और आधाया याद को एक विकेट उसके लावा पूजा पस्तराकर को एक मिला था उसके लावा बात करेंगे दूसरे टीम के तरफ फिलहाल के लिए तो दूसरे जो वर्ड कप वाला मैच हुआ था उसमें वुमेंस की टीम ने 151 रण बनाया थे जिसमें की Nate Severe बरेंट ने 50 और Amy Jones ने 40 बनाया थे Nate Severe ने पिछले मैच में भी हाब सेंचरी लगाई है रेनुका सिंग ठागोर ने 5 विकेट लिया जो पिछले मैच में भी 3 विकेट ले चुकि सिखा पांडे ने एक विकेट लिया था इंडिया वोमेंस टीम की बात करो 140 रन बनाये था और इसमिर्थी मंदाना ने 52 रन बनाये थे उसके लाबार रिचाब भोस ने 47 और सारा ग्लेंड को फिर से दो बिकेट मिला सोफी एक लेश्टर ने फिर से एक विकेट निकाला तो सो इस पर आपको फोकस करने की जवरत भी है एक सफाली ने 52 और हर्मन पर निकाला और सारा ग्लेंड ने यह दो नों प्लेयर हर मैच में भारत की खिलाब बिकेट निकालती है तो सारा ग्लेंड को आप सोफी एकलेस्टन को आप कैप्टन भी कर सकते हुं उसके लाबाब नेट सेवियर बरेंट जो विकेट तो लेती हैं साथ ही साथ रंस भी बनाती नजर आती हैं यह भी इंपोर्टन होने वाली उसके लाब बात करें ओबर आल पिछले दस मैच में भारतिय टीम ने टोटल छे मैच जीते हैं जबकि इंगलेंड ने दस मैच जीते हैं 122 प्भारतिय टीम का एबरेज इसकोर जबकि इंगलेंड का 158 का बहुत बड़ा अंतर नजर आता इसमें उसके लाबबाव एक 177 यह सगये टीम ने एक मैच घिला वो जीत गई ुसके लाबबा दोनों टीमों के इस सक्वाड आप यहां पर देख सकते हैं कापी सारे नई प्लेयर है फिलाल के लिए पिछले match में भारते टीम के तरब से भी स्रेंका पार्चिल होगेरा को मौका मिला था आप बात कर लेते हैं जो दोनों टीमों की possible playing 11 होने वाली है उसमें पॉस्वल प्लेंग लेबर फिलहाल के लिए आपको नजर आने वाली मुझे लगता है इसमें स्रेंगा पार्टिल को आपको जरूर जगा देना चाहिए और सायद स्रेंगा पार्टिल आपको पूजा बस्त्राकर की जगा पर खेलती नजर आएंगी उसके लाबा बांकी सेम टीम यही होने वाली है उसके लाबा बात करेंगा भार्टिल के तरफ से प्लेयर कौन से रखने तो सैफाली को फिलहाल के लिए आप ड्रॉप कर दीजेगा इस मैच के लिए असमर्ती मंदाना के साथ जाना जैमिमा रॉजर्स को आप टीम में कर सकते हैं हर्मन प्रीत को को उसके लाबा दीपती सर्मा को आपको टीम में करना है और रेनुका सिंग को आपको टीम में जरूर करना है और इस मैच में स्रेंका पाटी लगर खेलती है पूजा के जगा पर तो आप स्रेंका को टीम में जरूर कर सकते हैं उसके लाबा इंगलेंड वोमेंस टीम की बात कर लेना सारा ग्लेन के अलावा अप फ्रेया केम्प को या फिर माई का गौर में से किसी एक को दूनों में से आपको टीम में ज़रूर कर ले झाए हेट लेट के कॉंटेस्ट में डैनियल निकोलस वाइट को और वास्ट कर चकते हैं तो आप चाहो तो वाइस कर सकते हैं तो बाक employ को फोरा सर इसकी प्लेयर रहेंगी पर वाइस केप्टन अगर करना चाहो तो आप कर सकते हो उसके अलावा सैफाली के जगा पर अगर आप स्मिर्ती मंदाना को कैप्टन करेंगे तो वह ज्यादा बेटर होंगी कि उनका इंग्लेंड के अगेंस रेकॉर्ड बहुत बढ़िया रहता पर इस समय थोरा सा पिछले मैच में जल्दी आउट हुई थी एमी जोन्स का बिकेट कीपिंग कापी अच्छा और साथी साथ बले बाजी भी ठीक ठाक देखने को मिली तो रीचा के जगा पर आप एमी जोन्स को ट्राइ करना चाहोगा बिकेट कीपर के तोर पर सैफाली का पिछला मैच जरूर अच्छा राय पर उससे पहले खराब फॉर्म से गुजर रही है उसके लाबा सोफी डंकली का भी थोरा सा खराब फॉर्म देखने को मिला है साथी साथ डैनियल बहुत जबरदास फॉर्म में चल रही है और भारती टीम जब मिल जाती तब यह बहुत जबरदास पर फॉर्म मेंस करती जमिमा का भी फॉर्म लगभग ठीक ठाक देखने को मिला है नेट सेविर बहुत बहुत बेतरी नौल राउंडर नजर आएगी डैनियल गिपसन उसके लाबा कानिका अहुजा का थोरा समुझे रिस्क लग रहा है फिलहाल के लि लेन एक और बहुत बहुत जबरदास परफॉर्मेंस करी इनको पहली बार खेलने का मौका मिला और मुझे लगता है टाइटस संदू के जगपर स्रियंका पार्टिल ही टीम में होने वाली है तो जो उस रिंका पार्टिल में चाहोगे तो इनको आप जरूर टीम में करना च चैनल आपको जोईन करना चीए साथ ही साथ यूटूब चैनल को सबस्क्राइब करके वीडियो को लाइक करके और शेयर जरूर कीजे थैंकिस हो में